नमस्कार, Entertainment Swag में आप सभी का स्वागत है। हाल ही में कॉफी विद करण में सिद्धार्थ मल्होत्रा ने यह बयान दिया था कि ब्रेकअप के बाद उनके और आलिया भट्ट के रिश्ते सामान्य हैं और अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो दोनों एक साथ काम कर सकते हैं। लेकिन लगता है कि आलिया सिद्धार्थ की इस बात से इत्तेफाक नहीं रखती, तभी तो उन्होंने सिड के साथ काम करने से इनकार कर दिया है, वो भी अपने मेंटर करण जौहर को, जिन्होंने उन्हें बॉलीवुड में लॉन्च किया था। जी हाँ, एक रिपोर्ट के मुताबिक करण जौहर की नई film student of the year 2 के एक गाने के लिए आलिया, वरुण और सिद्धार्थ को साथ में शूट करना था, जिसके लिए एक्टर वरुण धवन अपनी ओर से हाँ कर चुके हैं, लेकिन आलिया भट्ट ने हाँ नहीं की है, जिसकी वजह सिद्धार्थ मल्होत्रा को माना जा रहा है। इस फिल्म के पहले पार्ट में वरुण धवन, सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ आलिया भट्ट ने साल 2012 में बॉलीवुड डेब्यू किया था। इसके बाद आलिया और सिद्धार्थ में रोमांस शुरू हो गया, लेकिन अब इनके ब्रेकअप के बाद इनके बीच अच्छे रिश्ते नहीं हैं। सूत्रों से पता चला है कि वरुण को गाना शूट करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आलिया को है। वरुण ने अपनी ओर से हाँ कह दी है, लेकिन आलिया सिद्धार्थ के साथ कंफर्टेबल नहीं है, इसलिए वो शायद शूट ना करें। आखिरकार सभी एक्स दोस्त नहीं हो सकते। लोगों का मानना है कि इसकी एक वजह रणबीर कपूर भी हो सकते हैं। दरअसल करण जौहर के एक पुराने टीवी चैट शो के दौरान बॉलीवुड स्टार रणबीर कपूर ने खुलासा किया था कि वो अपनी सभी गर्लफ्रेंड्स के साथ काफ़ी पॉजिटिव हैं और आसानी से जल जाते हैं। वहीं आलिया भट्ट भी रणबीर कपूर को लेकर काफ़ी सीरियस हैं। शायद इसीलिए आलिया रणबीर कपूर को नाराज़ नहीं करना चाहती और उन्होंने ये शूट करने से इनकार कर दिया। Bureau report, entertainment swag. Bollywood से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन की घंटी ज़रूर दबा लें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।